एक किर्केट में जीत लिए अब सारा साल डिसको डांस करना है कि हमने अरा दिया को अरा दिया अमने उनको ठुटा मारा हमने मौका मौका डॉलर एक सो पिछटर मौका मौका अब नाशते रो और भाई इधर गरीब आदमी का पेड़ खाली है वो किर्केट पर खाक डांस करेगा नहीं अग्रेसिवनेस भी थी जिस तरीके से यूनों स्ट्राइक रोटेशन थी जिस तरीके पर उनके चेरे पर नजर आ रहा था और सबसे अच्छी बात जो रिजवान ने की के फिर उसने माशालला उसने ग्राउंड में खड़े होके नमाज पड़ी जो के इंदों के बीच में खड़े होके तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है प्लीज सबस्क्राइब कर लीजे और हमारी बैल इकन को भी दबा दीजे इस वीडियो को लाइक करिये, कॉमेंट करिये और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिये गाईज हम बहुत सारे वीडियो आपके लाते रहते हैं पूरे नियूस रिलेटेट जो भी वाईरल माटेरियल होता है जो भी बड़ी डेवेट होती है सब का हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं तो अप हमारे चैनल से बने रही है पता लगाओ बारी है कि इंटर बैंक मार्किट में 175 रुपेगा हो गया डॉलर अब ना समझ में आने वाली बात है यह चलो मैं ये तो समझ सकते हूं कि मैं तो देखें जब भी कोई मुझसे मुझसे पूछता है कि ये डॉलर खरीदू या बेचू मैं कहता हूं खरीदो लोग कहते हैं मार कि मुझे पता है कि 112 से फिर 175 पे जाएगा दरूर ये डॉलर और फिर इससे भी उपर हो सकता है चला जाए मेरी एक फैन थी वो अब केनेड़ा शिफ्ट हो गई केनेड़ा जाने से पहले मुझे पूछने लगी अली भाई बताइए कि मैं डॉलर खरीदू या बेचू मैंन का तब भी खरीदो तब चाहिए देग 105 ए 106 रुपे रिट था मैंने का खरीदो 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 फैदा होगा अब ये कोई सला मशवरा नहीं है भाई या अवियस चीज है आपकी अनस्ट्रक्चरड अन जिसे आपके अनस्ट्रक्चरड एकॉनमी के अंदर जहां पे मुलक अंदर एर अगर स्वी बनाने की गाभलियत नहीं रखते एक सूई नहीं बना सकते अगर आपको सूई भी बिना नहीं तो मशीन भी बाहर से आगी लोट भी पार से आगै वैसे ही आपको बता रहा है तो फिर आपको खुद ही पता है के डालर उपर जाएगा अब नाचते रहो वह भाई इदर गरीब आद्म का पेड़ खाली है वो किरकेड पे खाक डांस करेगा नहीं आप मुझे बताएं गरीब आद्म का पेड़ खाली है वो तो किरकेड पे थोड़ी डांस geben है एक सो पिक्च्छतर रूपे डालर वालो मेरे साथ जिराणी करो अपना ख कि सारी दुनिया को दम मारो दम बेच के पैसा आया बताओ क्या मैं आप मुझे बताओ घड़ियों की इतनी बड़ी बड़ी दुकाने लगी हैं इंटरनेशनल घड़ियां वहाँ पर विक्ती हैं गिराक एक भी नहीं मैं पूछ रहा हूं आप बताएं ना आप बताएं हां त देगाल के बेच दूँगा आप मुझे बताओ ये महिंगी महिंगी घड़ियों के ब्रैंड वाले दुकाने इनकी खाली खरीदार कोई भी नी कैसे चल रही हैं नहीं मैं आप से पूछ रहा हूं ना कैसे चल रही हैं आप जाके देख लो मार्केट में 90% प्रीमियम प्रुफियूम वाले किसको पर्फियूम बेच रहें सवाल ये निशान कोईश्टन माई शूरी के खाली मामो दया पताल लगाता है क्या गड़बड क्यों है में शारा, फैसल पूरा गूनता हूं कितने ही मकान खाली पड़े में, कुई मेकीन ही मिकीनी नहीं नहीं, क्रू नहीं तो यार अपना देड़ छटांका घर नहीं चोड़ते हैं जो 20 क्रस का कोई प्लाड हो तो वह नहीं चोड़ते तो ये इतने बड़े-बड़े मेकान छोड़ के खाली ही लोग कहा गये हुं हैं का गये हुए हैं क्या देखरें टीवी की तरफ है बताओ क्या जवाब है म बना के रख के छोड़ दियें क्यों? नो अंसर बताब थे उनका नाम था आगा हसन आबिदी उन्होंने बेसिकली आप समझें के एक बैंक को बहुत परवान चड़ाया था और दूसरा बैंक उन्होंने खुद बनाया था और तीसरा बैंक उन्होंने बेनल अक्वामी सता का बनाया था जिसका नाम था बी सी सी आई बैंक क्रेडिट कॉमर्स इंटरनेशनल ये बैंक जाके जैसे भी सिस्कियां लेते वे हामतावा नवे की दियाई में जाके खतम हुआ ये दुनिया का सात्वा सबसे बड़ा कमर्शल बैंक था जिसका हेड़ कॉर्टर कराची और लंडन में था कैसा दिया आप मेंसे बहुत सारे लोगों की तो योमे पैदाईश से पहले की इबात है और वो बैंक इसलिए बंद हुआ था क्योंके दुनिया के ड्रग्स का पैसा दुनिया की गन रनिंग का पैसा दुनिया में कर्मिनल एक्टिविटीस का पैसा उस बैंक में था लोग कहते हैं कि जी और बिंक भी करते थे और बिंक भी करते थे लेकिन बैंकारी का जितना ये निजाम है या आलम यहूद के पास है उनको जब कोई छिड़ता है तो फिर वो छिड़ जाते हैं, वो उसको वापस छिड़ते है, तो ख skipped आपते हैं, लेकिन F.A.D.F. में जो हम में फसा के रखावा जिन्हों uh क्योंके बहुत सारे लोगों निट लंदन में तो नवे की दियाई में मैं यह नहीदहा है कै उन्हों ने इन पैसलों से लिये। लिए जैदादें लोगों नवे की दियाई में भाई ज़यन आप तो सारे कंगले ही हैं मेरे साथ अब टेलिफून लाइन के जरीए जोईन कर रहे हैं जनाब जफर पराज़ा साथ किसी तारू के मोताज नी है इस शोबे से इस कारोबार से मुंसलिक भी हैं और इन से बरहरास पूछते हैं सर आप क्या जल्म ढारे हैं ये क्या 175 की खबर लगी है बुल रहे हैं साथ कि एंटर बैंक में 175 यानी ओपन मार्किट में तो इससे भी ज्यादा हो गई होगी कुछ समझाएं हमें ये कर क्या रहे हैं जफर पराज़ा साथ आपके आवाज नहीं आ रही है अलो जफर पराज़ा साथ ये सब कुछ क्या हो रहा है 175 पे पहूंच गया डॉलर आवाज नहीं आ रहे है आवाज आप दुबारा से जोड़ें राप्ता तब तक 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 नी कोई चोटा मुटा मसला हो गया दुबारा से आते तो जनावे वाला आप डिटेल आपको मैं बता दूँ के भाईजान पाकिस्तान में है मंड के दो नंबर चिटिंग का फराड का पैसा ये बता नहीं रहें ये मसूम बन रहें नहीं नहीं आप जाशे टोरी आम बच्चे हैं ये पैसा ये मकान जो खाली पड़े हैं पूरे कराची शेर में पूरे पाकिस्तान के अंदर दया पता लगाओ ये क्या गड़बड है जिस शेर के अंदर गजगज के पीछे लड़ाईया हो रही है वहां हजारों गजगज जमीन पर बने मकान क्यों खाली पड़े हैं वी आई पी एरियों के अंदर दया पता लगाओ ये प्रीमियम प्रोड़क्स ये रिस्ट वाचिज ये परफ्यूम की दुकाने गहा कोई भी नहीं है धना धन चल रही है दया पता लगाओ तो कुछ तो गड़बड है लजाम किसी पे नहीं लगा रहे गड़बड तो है यार मैं मानने को तयार नहीं हूँ कैसा कारोबार है जिसमें आप मुनाफ़ा नहीं कमा रहे हैं साला साल आप चल रहे हैं ये तो मैंने दो पता है और पता नहीं कितने हैं कालीन का बिजनिस ह जफर प्राइचा साब आपको मेरी आवाज आ रही है आपसे रापता जोड़ने के लिए बिताब है तो दोस्तो ये वीडियो यहाँ पर होता है खत्म आपको पता है दोस्तो पाकिस्तान में जो महंगाई है वो मतलब पाकिस्तान की 70 साल की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा अभी इस्तिती खराब है और इस बंदे को देखकर तो लगता है इस बंदे ने मतलब एक हपते पहले चिकन खाया और अभी तक टॉयलेट नहीं गया इतनी कंडिशन खराब है जो टॉपेट में जो माल है वो खाली नहीं करना चाहता इतना मस्ती खोर बंदा है ये तो दोस्तों ये सब चीज़े आप देख रहे हैं और पाकिस्तान आभी इंडिया खराब जीते हैं उनके जनता को सेलिबरेट करना उनका हक है उनको करना चाहिए एक सैंसिवल वे में मैंने यहां पर एक वीडियो भी लगा दिया वकार यूनिस का वकार यूनिस आप जानते है पाकिस्तान के छोटे मोटे कर्केटर नहीं है मतलब बहुत बड़े कर्केटर है और इंडिया में उनने काम भी किया हैधराबाद के लिए इन्हों ने कोचिंग किया प्रॉपर वीडियो डाला और मैंने अपना कुछ गूमेंट भी किया वो वीडियो थोढ़ा सा वाइरल हो गया जिसमें पाकिस्तानी जाकर बहुत कॉमेंट कर रहे हैं कि इसमें गलत क्या है गलत क्या नहीं है तो भाई मैं उनको क्या जबाब दू मुझे पता है कि अब उनक के बीज नमाज पढ़ी है तो ये भी बोल देते तो चलो ठीक है चल जाता लेगन इस फेसली तुमने हिंदु वार्ट टार्गेट करके तुम क्या कहना चाह रहे हो अब जो भी है वकार अब ये टॉपिक बहुत कॉंट्रोवर्शल बन चुका है हरसा भोगले और बहुत सारे लोगों ने इस पर कॉमेंट किये है और पाकिस्तान के जो लोग थोड़ा सा मतलब आपको पता है उपर से कुछ और अंदर से कुछ और वो वाले लोग ने भी कमेंट किये है कमर चीमा ने इस पर स्पेसली वीडियो बना है तो वो मतलब अभी वकार को बोलतो रहे हैं लेक को ये सब नहीं पता चलता मुझे लगता है दोस्तों आप से रिक्वेस्ट करूंगा गारी से फालतू जो आप घूमते हो वो बंद करो अगर चोटे मोटे काम है बाजार से दूद लाना है सबजी लाना है पनीर लाना है तो नॉर्मली जाके पैदल थोड़ा सा वॉक करके च सथी है लोकल के लिए सही भी रहेगी वो वाइक उसी का वेट कर रहोगा आपके क्या कॉमेंट है दोस्तों प्लीज कॉमेंट सक्षन में जरूर बताए चालो को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें